पीजी आई के उत्रटिया रेलवे स्टेशन के पास पुलिस और बदमाशों में मुटभेड हुई जिसमें बंगाली बंत्रा कर रहने वाला बदमाश पुलिस की गोली से घायल हो गया है जबकि एक अन्य बदमाश भी पुलिस के हथे चड़ा है पुलिस ने लूट की बाइक बरामद की है साथ ही उनके पास से असलहा और कार्टूस भी बरामद हुआ है वहीं पुलिस कमिशनर सुजीत पांडे ने बदमाश को घायल कर दबोशने वाली पुलिस टीम को 20,000 रुपे का इनाम देने की घोशरा की है क्या घटना है दो तारीकों बंथरा और पीजी आई के बॉर्डर पर एक घटना घटेत हुई थी जिसमें की बाइक और पर्स बाइक और मोबाइल फोन कुछ हीने गए थे तो एक सूचना प्राप्त हुई थी कि दो बाइकों पर चार बदमाश हैं वो जा रहे हैं तो क्राइम टीम और पीजी आई की टीम को लगाया गया था चेकिंग करते समय जब काफी तेजी से उत्रटिया की तरफ से क्रॉसिंग की तरफ ये आ रहे थे तो रोकने की कोशिश की गई तो और तेजी से दोडाने लगे तो जो आगे वाली बाइक थी वो तेजी से निकल गई लेकिन पीछे वाली बाइक का जब पुलिस पार्टी पीछा करने लगी तो उसने फायर कर दिया तो हमारी जो पुलिस टीम है वो लगबग डिस बैलेंस हो गई लेकिन सूचना देकर आगे फिर इनको चेज किया गया तो ये लेफ्ट मूड के फिर इस तरफ भागे और पुलिस टीम के उपर फाइरिंग कर दी और पुलिस टीम ने फिर जवाबी फाइरिंग किये तो एक अक्षे के पैर पे जो है गोली लग गई है अक्षे बंगाली टोला बंथरा थाने के रहने वाला है और दूसरा एक भाग गया था जाडियों में उसको फिर चेज करके पकड़ा गया वो कुवर है एक अमोल गाउ लगता है पीजी आई का कली पस्चिम छेत्र का वो वहां क रहने वाला है तो ये दो लोग पकड़े गए हैं इनकी बाइक जिस पर ये चल रहे थे ये वही बाइक है जो दो तारीकी घटना में चीनी गई थी और एक फोन जो बरामद हुआ इनके पास से वो भी घटना से रिलेट कर गया है जो आगे बाइक गई थी वो रेसर आइक थी उस पर दो लोग थे तो उसके लिए भी चेकिंग की है और नाके लगाए हैं देश और दुनिया की सबसे पहले खबर पाने के लिए हमारे चैनल अलाइट 24 न्यूज को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें